जय श्री कृष्ण दोस्तों। दोस्तों, मैं आपको Gita Press की उस किताब की समरी देने जा रहा हूँ, जिसने मेरे दिमाग पर बड़ा गहरा प्रभाव डाला। ये किताब जिस तरह से मेरे को मिली, ये भी एक बड़ी अजीब बात हुई। मुझे तो ये लगा कि श्री कृष्ण चाहते हैं कि इस किताब को मैं पढ़ूं। हुआ ये था कि कुछ महीनों पहले मैं वृंदावन गया और वृंदावन स्टेशन पर मैंने देखा Gita Press Gorakhpur का एक बुक स्टॉल। वहाँ से मैंने कुछ धार्मिक ग्रंथ खरीदे। तो दुकानदार के पास पाँच रुपए खुले नहीं थे तो उन्होंने मुझे छह रुपए की ये किताब दे दी और ये किताब मैंने ट्रेन में पढ़ना शुरू की। इस छोटी सी किताब को मैंने ट्रेन के शोरगुल में मात्र एक घंटे में पढ़ लिया। इस किताब को मैं लेने नहीं आया था, पर श्री कृष्ण की नगरी वृंदावन से लेकर गया। मुझे लगा शायद श्री कृष्ण ही चाहते हैं कि मैं इस किताब को पढ़ूं और मुझे लगता है अगर आपके पास भी ये वीडियो किसी तरह पहुंची है तो यकीन मानिए ये कोई इत्तेफाक नहीं है। शायद भगवान श्री कृष्ण ही चाहते हैं कि ये आप तक पहुंचे। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे द्वारा लिखी विश्व की सबसे सरल गीता को नहीं खरीदा तो फर्स्ट कमेंट से खरीद सकते हो। कुछ ना समझ आने पर आपको मिलेगा मेरा व्हाट्सएप नंबर, जिस पर आप मुझसे अपने डाउट्स भी पूछ सकोगे। तो चलिए सुनते हैं Gita Press की इस किताब की समरी। दोस्तों, किताब के शुरू में ही बताया गया है कि इस पुस्तक को किसी बौद्ध महानुभव के द्वारा पाली भाषा में लिखा गया था और फिर इसका अनुवाद अंग्रेजी में हुआ और उसके बाद इसका अनुवाद हुआ गुजराती व अन्य भाषाओं में। और हैरानी वाली बात यह है कि दो व्यापारियों का झगड़ा हाई कोर्ट में चल रहा था। फिर उनको ये पुस्तक पढ़ने के लिए दी गई और इस पुस्तक को पढ़कर उन्होंने आपस में ही समझौता कर लिया, केस वापस ले लिया। और तो और दोस्तों, Gita Press ने भी अनुरोध किया है कि इस पुस्तक का प्रचार होना चाहिए, इसीलिए मैं आपको इसकी समरी देने जा रहा हूँ। अगर आप इस पुस्तक को डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो आप इसको Gita Press की वेबसाइट से खरीद सकते हो, क्योंकि इस वीडियो में तो केवल समरी मात्र है। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। ये बात है वाराणसी शहर की, जहां अभी कुछ ही समय पहले बारिश हुई थी और अब ठंडी हवाएं चल रही थीं और इन्हीं ठंडी हवाओं के बीच एक धनी जौहरी सेठ और उसका नौकर घोड़ा गाड़ी में व्यापार के काम से जा रहे थे। तभी रास्ते में सड़क की चढ़ाई आई और घोड़ा गाड़ी धीमी हो गई। घोड़ा गाड़ी धीमी होने का कारण जानने के लिए सेठ ने जब बाहर की ओर देखा तो एक महात्मा, जिनके मुख पर पवित्रता, गंभीरता, शांति और दया का भाव था, वह पैदल ही सड़क के किनारे उसी रास्ते चले जा रहे थे। उनको देखकर सेठ के मन में विद्वानों की कही बात याद आई कि किस तरह एक लोहा पारस के संपर्क में आने से स्वर्ण में बदल जाता है। व्यापारी ने सोचा, मेरा भाग्य भी इन महात्मा के संपर्क में आने से बदल जाएगा। सेठ ने फौरन अपनी घोड़ा गाड़ी रुकवाई और उन महात्मा के सामने हाथ जोड़ प्रणाम किया और उनको घोड़ा गाड़ी में साथ चलने को कहा। महात्मा को भी वहीं जाना था जहां सेठ जा रहे थे, तो वो बिना एतराज बैठ गए। महात्मा ने सेठ से कहा, मैं चलते हुए काफी थक गया था और आपने घोड़ा गाड़ी में बिठा।
बिठाकर मुझ पर उपकार किया और मेरे पास आपके उपकार को चुकाने के लिए कोई वस्तु नहीं। हाँ, कुछ वस्तुएं मुझे भिक्षा में जरूर मिली हैं, जिनको मैं आपको देकर आपके उपकार को हल्का करने का प्रयत्न करूंगा। सेठ को महात्मा की बातें सुनकर बड़ी प्रसन्नता हुई। फिर लगभग एक घंटे के सफर के बाद एक नाले के पुल को पार कर उनकी गाड़ी एक पतले से सड़क पर पहुंच रुक गई। सेठ ने बाहर निकलकर देखा कि सामने एक किसान जिसका नाम देवल था, उसकी बैलगाड़ी पर चावल के बोरे लदे थे और ये बैलगाड़ी एक बड़े गड्ढे में फंसी थी। किसान ने बहुत कोशिश की पर वो बैलगाड़ी को बाहर ना निकाल सका। देर होते देख सेठ के सबर का बांध टूट गया। गुस्से में उसने नौकर से कहा, इसकी चावल की बोरियों को सड़क पर फेंक दो और कैसे भी करके बैलगाड़ी को पीछे हटाओ। किसान ने हाथ जोड़कर सेठ से कहा, दया करो, सड़क के चारों तरफ कीचड़ भरा है। मैं एक गरीब किसान हूँ और इस चावल को बेचकर ही मेरा घर चलता है। अगर आपने चावल को कीचड़ में फेंक दिया तो इससे बदबू आएगी और इसे कोई नहीं खरीदेगा। परंतु सेठ पर किसान की बात का कोई असर नहीं हुआ। उसने गुस्से में अपने नौकर को फिर कहा कि बैलगाड़ी को पीछे हटाओ। नौकर ने ना चाहते हुए भी अपने मालिक की बात को माना और फिर उसने घोड़ा गाड़ी आगे बढ़ा दी। अपने अनाज के बोरों को सड़क पर गिरा देख किसान मन ही मन रोता बोला, भगवान, इस दुनिया में गरीबों की सहायता करने वाले, उनकी सुनने वाले कोई नहीं और धनी लोग हमेशा ही गरीबों पर अन्याय करते हैं। अब महात्मा ने घोड़ा गाड़ी रुकवाई और घोड़ा गाड़ी से उतरकर बोले, सेठ जी, आपने मुझे अपनी गाड़ी में बिठाकर जो उपकार किया था, अब उसे चुकाने का समय आ गया है। महात्मा बोले, मुझे लगता है वो किसान जिसकी गाड़ी हम हटाकर आगे बढ़े थे, उसका और आपके भाग्य का आपस में कुछ संबंध है। ऐसा लगता है उसके लाभ के साथ ही आपका लाभ होगा। मैं वहां जाकर उसकी सहायता करूंगा जिससे आपका भी लाभ होगा। सेठ को लगा शायद महात्मा उस किसान की मदद करने के लिए ये सब बातें बना रहे हैं, तो सेठ बिना कुछ सवाल किए महात्मा को प्रणाम कर आगे बढ़ गया। कुछ दूर चलने पर महात्मा किसान के पास पहुंचे और बैलगाड़ी को ठीक करने लगे। फिर उन्होंने चावल के गीले और सूखे बोरे को अलग किया, जिससे किसान का काम आसान हो गया। अब सब कुछ सही होने के बाद किसान ने महात्मा से पूछा, मैंने उस सेठ का कुछ नहीं बिगाड़ा, फिर भी उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारे कर्मों का फल है जो तुम्हें इस रूप में मिला है। किसान ने पूछा, कर्मों का फल वो क्या होता है? महात्मा बोले, हमने जो भी कर्म किए हैं इस जन्म या पिछले जन्मों में, उनका फल हमें इस जीवन में भुगतना पड़ता है। किसान ने कहा, लेकिन एक घमंडी और पापी मनुष्य जो गरीबों पर अत्याचार करता है, उनका क्या? महात्मा ने कहा, तुम्हारे और सेठ के विचारों में कोई अंतर नहीं, तुम दोनों की सोच एक ही है। अगर यही घटना में तुम सेठ की जगह होते, तुम्हारे पास धन और बल होता, तो तुम भी ऐसा ही करते। किसान बोला, महात्मा आपने सच कहा, लेकिन आपके संपर्क में आने से मेरे अंदर शुद्धता आ गई और जिस प्रकार आपने मेरी निस्वार्थ मदद की है, उसी तरह मैं भी बिना किसी स्वार्थ के मानव कल्याण के लिए प्रयत्न करूंगा। बैलगाड़ी ठीक होने के बाद किसान अभी दूर चला ही था कि तभी उसे सड़क पर एक पोटली दिखी।
उन्होंने जब पास जाकर देखा तो वो सोने से भरी एक थैली थी। महात्मा को समझते देर न लगी, ये थैली उसी सेठ की है। महात्मा ने किसान को कहा, वाराणसी जाकर इस थैली को उस सेठ को दे दो जिसने तुम्हारे साथ दुर्व्यवहार किया। उसका नाम है पांडु जौहरी और उसके नौकर का नाम है महादत्त। महात्मा बोले, थैली वापस करके उनसे कहना, मैंने आपको आपके बर्ताव के लिए क्षमा कर दिया और मैं प्रार्थना करूंगा कि आपके व्यापार में वृद्धि हो। ऐसा करने पर सेठ के साथ तुमको भी सफलता मिलेगी, क्योंकि तुम दोनों का भाग्य एक साथ ही जुड़ा है। इतना कह महात्मा वहां से चले गए। वहीं दूसरी ओर वाराणसी में जौहरी सेठ पांडु अपने एक व्यापारी दोस्त से मिला जिसका नाम था मलिक। पांडु को देखते ही मलिक फूट फूट कर रोने लगा। उसने बताया कि मैंने राजा के जन्मदिन पर होने वाले उत्सव में राजा को बढ़िया चावल देने का वादा किया है और मेरा एक प्रतिस्पर्धा वाला व्यापारी है और उसने पूरी नगर के अच्छे चावल मुंह मांगे दाम में खरीद लिए ताकि राजा के सामने वो मुझे नीचा दिखा सके। और अगर मैंने राजा को वादे के अनुसार समय पर उत्सव में चावल ना पहुंचाए तो राजा मुझे मृत्युदंड भी दे सकता है और अगर ऐसा हुआ तो मेरे बच्चों और पत्नी का क्या होगा। अगर कहीं से मुझे चावल की एक गाड़ी मिल जाए तो मेरी इज्जत और जान दोनों बच सकती हैं। जौहरी सेठ पांडु ने चावल की बात सुनी तो उनको अपने सोने के सिक्के से भरी थैली का याद आया और वो उल्टे पैर घर जाकर अलमारी और कमरे में ढूंढने लगे, परंतु जब थैली नहीं मिली तो उसने अपने नौकर महादूत को चोरी का इल्जाम लगा के पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने उसे बहुत पीटा। नौकर ने मन ही मन सोचा, मैंने सेठ के कहने पर उस बेचारे किसान पर अत्याचार किया, उसी का फल मुझे यहाँ भुगतना पड़ रहा है। इसी बीच पांडु सेठ का पता करते हुए किसान उसके पास पहुंच गया और सेठ के सामने उसकी थैली रख दी। किसान की ईमानदारी देख सब दंग रह गए। सेठ ने किसान को गले लगाकर कहा, मैंने तुम पर अन्याय किया, फिर भी तुमने मुझ पर इतना बड़ा उपकार किया। सेठ ने रोते हुए किसान से क्षमा मांगी। किसान ने उन्हें क्षमा किया। नौकर महादत्त को भी छोड़ दिया गया और वो बिना किसी से मिले दूर गुस्से में चला गया। और अब दूसरे व्यापारी मलिक को पता लगा किसान के पास बहुत चावल है, तो उसने सारे के सारे चावल भारी कीमत देकर खरीद लिए। किसान को उम्मीद नहीं थी कि उसको चावलों की इतनी अच्छी कीमत मिलेगी, इसलिए वो बहुत खुश था और वो अपने गांव लौट गया। किसान के जाते ही सेठ पांडु सोचने लगा, अगर यहाँ किसान ना आया होता तो मेरा, मलिक और मेरे नौकर महादत्त का क्या हाल होता। यह सोच वो डर गया और सोचने लगा, हो ना हो ये महात्मा जी का ही प्रताप होगा। सेठ का दिल किया कि वो महात्मा जी से मिले, तो वो महात्मा जी की खोज में निकल गया। एक गांव में उसे महात्मा जी के दर्शन हुए। सेठ उनके कदमों में गिर पड़ा। महात्मा सब समझ गए और बोले, यह कर्म का खेल है। सेठ ने पूछा, महात्मा कैसा खेल? महात्मा ने कहा, अभी तुमको ये बात समझ नहीं आएगी, बस इतना याद रखो, दूसरों को दुख देने से पहले सोच लेना कि यदि वही दुख तुम्हें मिले तो कैसा लगेगा। इसीलिए हमें जीवन में सेवा करने का और अच्छे कर्म करने का अवसर गंवाना नहीं चाहिए। महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, मान लो तुम्हारे और मेरे बीच में एक पर्दा है, उस पर्दे की वजह से तुम मुझे और मैं तुम्हें नहीं देख सकते। इसी प्रकार जब तक हमारी आंख में लगा पर्दा नहीं हट जाता, हमें सत्य नहीं दिख सकता। मैं तुमको जीवन के सत्य को समझाने के लिए तीन भेद बताता हूँ। पहला, दूसरे को दुख देने वाला अपने जीवन में दुख को आमंत्रित करता है। दूसरा, जो सुख देता है वह अपने जीवन में भी सुख को आमंत्रित करता है। तीसरा, सारी मानव जाति एक समान है, किसी में कोई भेदभाव नहीं। महात्मा बोले, अगर तुमने इन तीन बातों को अपने जीवन में अपनाया तो तुमको सत्य अवश्य प्राप्त होगा। व्यापारी बोला, महात्मा जी आपकी बातें कितनी अच्छी हैं। अगर सभी सच के मार्ग पर चलें तो दुनिया से गुनाह मिट जाएं और लोग सुख से अपना जीवन व्यतीत करें। सेठ ने महात्मा से आशीर्वाद और आज्ञा मांगते हुए कहा, मैं कौशाम्बी में एक विहार का निर्माण करूंगा जहां संत महात्मा आकर विश्राम कर सकें और लोगों में ज्ञान का उपदेश दे सकें। वापस पहुंचकर सेठ ने ऐसा ही किया और कुछ ही समय में पांडु जौहरी एक प्रसिद्ध जौहरी बन गया। उसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैल गई। कौशाम्बी के पास ही एक राजा की राजधानी थी। राजा ने दुनिया में सबसे कीमती और बहुमूल्य रत्नों से बना मुकुट पहनने की इच्छा जताई और राजा के मंत्रियों ने नाम लिया पांडु जौहरी का और पांडु जौहरी को इस काम को पूरा करने का आदेश दिया गया। पांडु जौहरी ने अपना आज तक का कमाया सारा धन इकट्ठा किया और मोतियों सोने चांदी से बना संसार का सबसे कीमती मुकुट को तैयार किया। जौहरी राजा को मुकुट देने के लिए कौशाम्बी से राजधानी की ओर बीस रक्षकों के साथ निकल गया, इस उम्मीद के साथ कि राजा को ये मुकुट पसंद आएगा और वो उसको मुंह मांगा इनाम देंगे और सारे राज्य में उसकी वाह वाही होगी। फिर रास्ते में एक जंगल पड़ा। जंगल में डाकू थे जिन्होंने सेठ के सारे रक्षकों को मार दिया और वो सेठ का सारा धन और मुकुट लेकर भाग गए और क्षण भर में सेठ कंगाल हो गया। उसे लगा उसने जो किया उसका फल उसे मिला। अब उसके आंखों के आगे का लगा पर्दा हट गया, उसका दिल साफ हो गया। उसको अपने धन को गंवाने का दुख नहीं था, बल्कि वो जो दूसरों की भलाई के लिए काम कर रहा था अब उसमें रुकावट आ गई। समय बीतने पर एक दिन उसी रास्ते से महात्मा गुजरे। डाकुओं की नजर महात्मा पर पड़ी। महात्मा अपने कंधे पर कीमती वस्त्र से बनी एक गठरी टांगे हुए थे। डाकुओं को लगा शायद इसमें कुछ कीमती सामान होगा। यही सोचकर सभी डाकू महात्मा पर टूट पड़े और उनको घायल कर उनकी गठरी चोरी कर ली। और जब उन्होंने गठरी खोली तो देखा उसमें तो सिर्फ कुछ धार्मिक किताबें थीं। गठरी में कुछ भी ना मिलने पर डाकुओं को क्रोध आ गया और उन्होंने महात्मा को पीट दिया। फिर डाकू वहीं महात्मा को घायल छोड़ भाग गए। महात्मा ने किसी तरह पेड़ के नीचे रात गुजारी। फिर अगले दिन सुबह पेड़ के पीछे झाड़ियों से चीखने चिल्लाने की आवाज आई। महात्मा ने पास जाकर देखा तो वही डाकू अपने साथियों को मार मार अधमरा कर वहां से भाग गए। साधु ने बिना देर किए उसके पास जाकर उसे अपने कमंडल से पानी पिलाया और उसके घाव को साफ कर एक पेड़ के नीचे उसे छाए में सुला दिया। कुछ देर बाद नींद खुलने पर डाकू बोला, वो एहसान फरामोश, मैंने उसकी हर बार अपने जीवन को संकट में डालकर रक्षा की और वो आज मुझे ही चंद रुपए के लिए मारने पर तुले थे। महात्मा ने उसे शांत कर बोला, अपने पापी साथियों को याद करने का कोई फायदा नहीं, आराम से लेट जाओ ताकि मैं तुम्हारे घाव का अच्छे से इलाज कर सकूं। और महात्मा ने जंगल से कुछ जड़ी बूटियां लगाकर घाव पर कपड़ा बांध दिया। डाकू को इससे काफी आराम मिला। डाकू ये सोचने लगा, मैंने इस महात्मा को कितना कष्ट दिया, फिर भी ये मेरा कितने प्रेम से देखभाल कर रहा है। उसका मन भर आया। उसने महात्मा से कहा, मैंने अपने जीवन में हमेशा दूसरों को कष्ट ही दिया है, मैं इस प्यार के लायक नहीं। महात्मा बोले, ये सत्य है कि तुमको अपने कर्मों का फल मिल रहा है, फिर भी तुम उदास मत हो, तुम सिर्फ अच्छे कर्म करना ताकि तुम्हें आगे से अच्छा ही फल मिले। मैं तुमको एक कथा सुनाता हूँ, उसमें तुम्हें पता चलेगा कि दूसरों की भलाई करने में हमारी खुद की भलाई है। कृदंत्र नाम का एक डाकू अपने पाप का पछतावा करने से पहले मर गया, जिससे उसको नरक में यातनाएं भुगतनी पड़ी। उसी समय धरती पर महात्मा बुद्ध का अवतार हुआ और उनके सत्य और ज्ञान का प्रकाश नरक तक भी पहुंचा, जिसको देख डाकू बोला, महात्मा मुझे इस यातना से मुक्त कर दो, अब से मैं सदा सत्य के मार्ग पर ही चलूंगा। महात्मा बुद्ध ने अपनी दिव्य दृष्टि से उसके पूर्व जन्म के कर्मों को देखा और उसके एक जन्म में उसने एक मकड़ी पर दया दिखाई। जंगल के रास्ते जाते समय उसके पैरों के नीचे एक मकड़ी आने वाली थी। तब उसने सोचा था कि मकड़ी का कोई दोष नहीं, वह मकड़ी को कुचलने की बजाय साइड से निकल गया। महात्मा बुद्ध ने दया के बदले डाकू को मुक्ति दिलाने की सोची और एक मकड़ी को उसके जाल के साथ नरक में भेजा और डाकू से कहा, तुम इस जाल की मदद से नीचे उतर सकते हो। डाकू बिना समय गवाए नीचे उतरने लगा। उसके साथ नरक में बैठे कुछ और लोग भी थे, तो वो लोग भी इस जाले को पकड़कर नीचे आने लगे। तो डाकू को लगा, मेरे भार के अलावा यह मकड़ी का जाल दूसरे जीवों का भार नहीं उठा सकता। तो उसने गुस्से में कहा, ये जाल मेरा है, तुम लोग इसे मत पकड़ो। डाकू ने इतना बोला ही था कि वो फिर नरक में चला गया, क्योंकि डाकू के मन में अभी भी मैं की भावना थी और उसे सत्य का ज्ञान नहीं हुआ था। उसे लगा ये जाल बहुत कमजोर है, परंतु असल में वह सत्य का जाल बहुत मजबूत था। जब कोई शक्तिशाली जीव को लगता है कि यह शक्ति सिर्फ मेरे लिए है, इसका लाभ सिर्फ मुझे मिले, तो वह सुख के रास्ते से नरक के कुएं में गिर जाता है। महात्मा जी का बताया ये किस्सा सुन डाकू उठकर बोला, महाराज अब से मैं भी सत्य के जाल को पकड़कर कपट, लोभ, क्रोध, माया इन सब को त्याग कर इस नरक की गहराई से निकलूंगा। डाकू ने महात्मा से कहा, मैं आपके सामने अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहता हूँ। मेरा नाम है महादत्त। मैं पांडु जौहरी का नौकर था। वह लालची, कठोर हृदय वाला था। एक दिन मैंने कुछ भी नहीं किया और उसने मुझे बहुत कष्ट दिया, जिस कारण मैंने उसकी नौकरी छोड़ डाकुओं के साथ शामिल हो गया और कुछ समय बीतने पर मैं डाकुओं का सरदार बन गया। मैंने बहुत गलत काम किए। फिर एक दिन मुझे पता चला पांडु जौहरी जो इस जंगल के रास्ते से गुजर रहा था, मैंने अपने साथियों के साथ उसे लूट लिया, परंतु सुना है अब वो नेक दिल का इंसान हो गया है। डाकू बोला, महात्मा जी मेरे पास ज्यादा समय नहीं है, मैं मरने से पहले अपने पापों के बोझ को कम करना चाहता हूँ। कृपया आप पांडु जौहरी के पास जाकर मेरी ओर से माफी मांगकर उसको उसका धन और मुकुट लौटा देना और उसे बताना मैंने भी उसको अपने ऊपर किए हुए अन्याय के लिए क्षमा कर दिया। इतना बोल डाकू ने महात्मा की गोद में प्राण त्याग दिए। महात्मा ने डाकू का अंतिम संस्कार किया और पांडु जौहरी को लेकर डाकू की बताई गुफा से अपना सारा धन वापस ले लिया। महात्मा ने बताया, मनुष्य स्वयं ही बुरे कर्म करता है और उसका फल भुगतता है। मानव जीवन को पवित्र रखना या अपवित्र रखना मानव के खुद के हाथ में है। इतना कह महात्मा वहां से चले गए। समय बीतने और व्यापार में बहुत सफलता पाने के बाद जब व्यापारी बूढ़ा हो गया तो उसने अपने बच्चों को बताया, मेरे प्यारे बच्चों, जीवन में अगर सफलता ना मिले तो कभी निराश मत होना, बल्कि सफलता का कारण तुम अपने कर्मों में ढूंढना, उस कारण को दूर करना, क्योंकि तुम्हारी असफलता का कारण तुम्हारा कर्म ही है। दोस्तों, अब इस कहानी से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। अब क्या-क्या सीखने को मिला आप कमेंट करके बताइए, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके हर उस व्यक्ति के साथ शेयर करो जिसको आप जीवन में खुशहाल देखना चाहते हो। हरे कृष्णा।